नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट राहूल और आप देख रहे हैं The Missing Street दोस्तों आप लोगों के काफी कमेंट्स थे कि वेंडिगों के उपर कहानी लेकर आओ सो आज मैं आप लोगों के लिए बेंडिगों की कुछ डराबनी कहानिया लेकर आया हूँ मुझे उमीद है कि आप लोगों को ये कहानिया पसंद आएंगी आज की कहानी एक Animal Control Officer की है जिसको एक लड़की की कोल आती है और वो जाता है एक Animal को Rescue करने आखिर उसके साथ क्या होता है ये तो आप लोगों को इस कहानी में ही पता लगेगा सो ज़्यादा टाइम बेश्ट ना करते हुए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ मैं एक Animal Control Officer हूँ मैं एक ऐसे एरिया को कवर करता हूँ जिसमें लोगों के अलग थलग समुदाय हैं जो बाहरी लोगों पर भरोसा नहीं करते हैं मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्यूंकि जो मेरे साथ हुआ वो कभी किसी के साथ नहीं होना चाहिए यहाँ के लोग बहुत अजीब हैं आए दिन मुझे हजारों कोल साती थी एक दिन ऐसी कोल आई जिसके बाद मैंने वो जो भी छोड़ दी वो कोल मुझे सैटरडे नाइट को आई थी वो एक लड़की की कोल थी जो की पेसे से एक डोक्टर थी उसने मुझे बताया कि मैं एक परिवार के पास गई जिनके बच्चे की बहुत ज़्यादा तवियत खराब थी उनका घर जंगल के आखरी कोने में है जब मैं उनके घर के अंदर गई तो मुझे कुछ बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा था जब मैं उस बच्चे का चेक अप कर रही थी तो उनकी बाहर वाली दिवार से कुछ गुर्राने की अवाज आ रही थी ना जाने वो क्या था मुझे वो बहुत अजीब लगा जब मैंने उस बच्चे के मातापिता को किसी के गुर्राने के बारे में पूछा तो वो कुछ अलग ही बरताव कर रही थे और उन्होंने मुझे जल्दी से अपने घर भेज दिया पता नहीं उन्होंने ऐसा क्यों किया उस डोक्टर ने मुझे बताया के सायद बहां आसपास कोई पहाड़ी सेर हो सकता है या कोई बड़ी बिल्ली आप जाके उसको पगड़ के कहीं दूर जंगल में छोड़ाओ और उसने कोल कट कर दी लेकिन उसने जो बताया वो मुझे हजम नहीं हुआ क्योंकि पहाड़ी सेर या बड़ी बिल्ली जैसा यहां कुछ नहीं होता यहां सिर्फ भालू होते हैं खैर उसने मुझे बहाँ का एड्रेस मेल कर दिया था तो मैंने भी अपना ट्रक निकाला और अपने साथ कुछ सेफटी परपस के लिए एक गन ली और निकल पड़ा उस घर की तरफ जो एड्रेस मुझे मिला था वो मेरे ओफिस से काफी दूर था लगवग दो घंटे का रास्ता था पहले भी मुझे एक दो कंप्लेंट्स ऐसी मिली थी लेकिन वो स्ट्रीट डोग्स थे जब भी मैं उन्हें पकडने जाता वो छुप जाते थे मैं अभी आधे रास्ते में पहुँचा था तो मैंने सोचा क्यों ना गैस स्टेशन पे गैस भरा लूँ और को भी पी लूँ क्योंकि रास्ता लंबा था मैं ड्राइब करता करता थक गया था तो टांगे भी सीधी कर ली उसके बाद मैं अपनी डेस्टिनेशन पे निकल पड़ा जब मैं उस जंगल में एंटर करा तो एक ठंडी हवा के जोंके ने मुझे पूरा कमपा दिया आगे रास्ता थोड़ा खराब था थोड़ा क्या पूरा ही खराब था गंदगी से भरी सडक बहुत जादा बद्बू थी ऐसा लग रहा था ना जाने कितने सारे जानबर यहां ही मरे पड़े हो मैंने आगे बड़ी मुश्किल से ट्रक को निकाला अब मैं उस जंगल के पास पहुँच गया था मैंने अपना ट्रक रोका मुझे सबसे पहले वो घर ढूणना था बिना उस जंगल में भटके क्योंकि आजपास बहुत घना जंगल था जहां जहां मेरी नजर पड़ रही थी बहां पेड़ पोदे ही दिख रहे थे मैंने अपनी टोर्च निकाली और आजपास रास्ता देखने लग गया टोक्टर ने मुझे बताया था कि घर गंदगी वाली सड़क के अंत से आधा मिल दूर है जैसे जैसे मैं रास्ते पर चलता गया मुझे आसपास कीडे, पक्सियों या जानवरों को जाड़ी के नीचे से गुजरते हुए सुनता था अब मेरे कदमों के सिवा कुछ सुनाई नहीं दे रहा था मैं अपने चारों और इस उमीद में था कि मुझे जीबन का कोई संकेत मिल जाए आसपास अंधेरा काफी था जैसे जैसे मैं उस घर की तरफ बढ़ रहा था तो मुझे किसी के बोलने की अवाज सुनाई दी और कुत्ते की भूंकने की अवाज सुनाई दी मैं समझ गया कि अब मैं पहुँच गया हूँ यहां आसपास कोई इंसान है लेकिन जब मैं आगे गया तो देखा वहाँ एक खलिहान है और एक खंडर सा दिखने बाला घर अब मैं थोड़ा डर गया था जैसा कि उस डोक्टर ने बताया था बैसा वहाँ कुछ भी नहीं था जब मैंने वो बाड़ा करोस किया तो मैंने देखा वहाँ एक विसाल काय जीव के पंजे के निसान थे और पास में ही एक गाय मरी पड़ी थी उसको बड़ी बुरी तरह नोच-नोच के खाया गया था उसकी आँखें बाहर को निकली हुई थी उसकी बोड़ी पे नाखुनों के कट लगे हुए थे ऐसा लग रहा था मानों उसके किसीने टुकडे करने चाहे थे अब मैंने वहाँ जाना ठीक नहीं समझा क्योंकि वहाँ जाना खत्रे से खाली नहीं था मैंने अवाज लगाई कोई है कोई है लेकिन एक चुप्पी के अलावा बहां कुछ भी नहीं था मैं थोड़ा और आगे बढ़ा मैं थोड़ा आगे गया ही था कि मुझे एक और घर दिखा अब मेरी सांस में सांस आई थी मैं जल्दी से वहां गया और आवाज लगाई कोई है मैंने दो तिन बार आवाज लगाई लेकिन कोई नहीं सुना अब मैं अपनी खोज बंद करने वाला था लेकिन फिर मुझे याद आया कि एक गाए वहां मरी पड़ी थी तो इस घर के परिवार के साथ कुछ हुआ तो नहीं या किसी को मेरी मदद की जरूरत तो नहीं मैं डरता हुआ बाहर के ब्रामदे में पहुँचा तो देखा दरबाजा तूटा हुआ था और खिड़कियों के काँच भी बिखरे हुए थे आखिर यहां क्या हुआ था मैंने तीन बार फिर से पुकारा कोई है यहां मैं एनिमल कंट्रोल ओफिसर हूँ क्या कोई है यहां क्या किसी को मेरी मदद की जरूरत है क्या किसी को मेरी मदद की जरूरत है जब मैं पीछे की तरफ मुढने ही लगा था तो मैंने एक बच्चे की रोने की अवास सुनी क्या वहां कोई है चड़ने लगा, मैंने फिर से वो अवा सुनी, इस बार मुझे ऐसा लगा, जैसे वो अवाज मेरे पीछे से आ रही हो, मैंने अपनी टोर्च से दरवाजे की तरफ लाइट मारी, मुझे सिर्फ बाहर का जंगल और दरवाजे के आसपास पड़ी डश्ट धूल के अलावा कु बढ़ गई थी, ये क्या था, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, कि मैं अब क्या करूँ, मैंने अपनी गन निकाली और आगे बढ़ता गया, अंदर जाके देखा, तो बहां डाइनिंग टेबल पे अभी भी खाना रखा था, ऐसा लग रहा था, कि इस घर के परिवार ने अभी अभी ही खाना खाया हो, और वो कहीं गायब हो गए हो, आखिर उनके साथ क्या हुआ था, जैसे जैसे मैं घर के ओर अंदर गया, घर मैं अब पूरी तरह से सन्नाटा था, जो कुछ मैं सुन सकता था, वो मेरे दिल की धड़कन थी, और मेरी सांसों की आवाजें, ये स सन्नाटा मुझे और ज़्यादा डरा रहा था, मेरी और ज़्यादा बेचैनी बढ़ रही थी, मैं घर में और ज़्यादा आगे बढ़ गया, आगे बढ़ने पर मुझे किचन के उस पार पहला बैडरूम दिखा, इस कमरे की डेकोरेशन से ये बच्चों का कमरा लग रहा इस कमरे को देखने के बाद मैं अगले रूम में देखने के लिए बढ़ा, कि यहां कोई है तो नहीं, जैसे ही मैंने अपना कदम उस कमरे में रखा, तो बिस्तर के पीछे की दिवार पे खून लगा पड़ा था, वो बड़े बड़े पंजों के निसान थे, मैंने कमरे के चारों और देखा, और मेरी नजर कमरे के एक कोने पे एक परचाई पे पड़ी, जब मैंने उस तरफ अपनी फ्लेसलाइट घुमाई, तो मैंने जो देखा, उससे मेरी सांसे थम गई थी, क्योंकि उस कोने में बैठा, एक ऐसा जानबर था, जिसे मैंने अपनी जिंदगी म पहले कभी नहीं देखा था, वो लगवग साथ फीट लंबा था, उसके हाथों के पंजे बिलकुल नुकीले थे, किसी चाकू की तरह और उसके पैर किसी हीरन के खुरों की तरह थे, वो बैंडिगो धीमे से गुर राया, और उसके मूँ पे एक ऐसी स्माइल थी, जिसको मै आपको लिख के नहीं बता सकता, उसके मूँ पे चारों तरफ खुन लगा हुआ था, सायद उसने उस घर में रहने वाले सभी लोगों को मार डाला था, क्यूंकि खुन अभी ताजा ही था, उसके गुराने से ही मेरे रोंग्टे खड़े हो गए थे, जैसे ही मैं पीछे की तरफ जाने लगा, वो भ्यानक सा दिखने वाला जानवर भी खड़ा हो गया, जैसा मैंने सोचा था, वो उससे भी भ्यानक था, उसने अपना मूँ खोला और हामने लगा, और चारों तरफ एक गंदी सी बदबू फैल गई, सड़ी हुई मास की बदबू, उसके दांत भी क उन्न हो गया था, ये देख के मुझे लग रहा था, मैं अब नहीं बच पाऊंगा, मैं एक और कदम पीछे हटा, और वो जानवर भी मेरे साथ भड़ रहा था, जैसे जैसे मैं अपने कदम पीछे ले रहा था, वो भी मेरी तरफ भड़ रहा था, जैसे कि वो मेरे कदमों क फोलो कर रहा हो मैंने जैसे ही अपनी बंदूक उसके उपर तानी तो वो जोर जोर से गुर्राने लगा मुझे एहसास था कि ये मेरा इंतजार कर रहा है कि कब मैं अपनी बंदूक को नीचे करूं और वो कब मेरा काम तमाम करे उसने जैसे ही एक कदम आगे बढ़ाया मैंने उसके उपर फायर कर दिया लेकिन इसका उसके उपर कोई असर नहीं हो रहा था मैंने फिर से दो फायर उसके सर पर मारे इस बार वो नीचे गिर गया था उसने एक भयानक चीख मारी थी मैंने इसका मोका उठाया मैंने ना जाने कितने भगवानों से प्रातना कर दी कि मुझे आज बचा लो। किसी तरह मैं दरवाजे तक पहुंचा और मेरे पीछे से मैं उस जानबर को उठने की कोसिस करते हुए सुन सकता था। वो भयानक, फुस-फुसाहट और रोने की अवाज कर रहा था। वो किसी बच्चे की तरह लग रहा था। मैं थोड़ा रुका और सांस ली। मेरे दिल की धड़कन काफी जोर-जोर से चल रही थी। एक तो मेरा सरीर काफी मोटा है, तो मुझे भागने मैं भी दिक्कत हो रही थी। लेकिन अपनी जान बचाने के लिए मोटा आदमी भी भाग सकता है। मैं फिर से दोड़ने लग गया, और मुझे ये भी डर था कि कहीं वो बैंडी को मेरे पसीने की गन से मुझे ढूनना ले। क्योंकि मेरे जैसे मोटे आदमियों को बहुत जादा पसीना आता है, तो कोई भी जानबर सो फीट की दूरी से भी हमें सूंग सकता है। मुझे एक छुपने की जगा मिल गई थी। दस मिनिट वहां अराम करने के बाद मैंने अपनी गन दाहिने हाथ में पकड़ ली और साबधानी से अपने छिपने की जगा से बाहर निकला। मैंने चारों और देखा, रास्ता साब था, तो मैं अपने ट्रक की और जाने लगा। लेकिन जैसे जैसे मैं अपने ट्रक की और बढ़ रहा था, तो मुझे एहसास हो रहा था कि मेरे पीछे कुछ है, लेकिन जब भी मैं अपने पीछे मुड़ के देखता, तो कोई भी नहीं होता था। पर ऐसा लगता था कि पीछे से पेड़ों की टहनिया तूट रही हो, किसी तरह मैं अपने ट्रक तक पहुँचा, मैंने देखा कि ड्राइबर के दरवाजे के नीचे तीन लंबे पंजों के निसान थे, मैंने जल्दी से चाबिया निकाली और गाड़ी मैं बैठा, मुझे प्यास लग रही थी, मैंने ट्रक में अपने पानी की बोतल से पानी पिया, मेरी नजर अचानक से सडक पे पड़ी, तो मैंने देखा वो जानबर मेरी तरफ खड़ा, मुझे देख रहा हो, मैंने जल्दी से अपना ट्रक स्टार्ट किया, और अपनी जिंदिगी का अब तक का सबसे तेज मोर लिया, जैसे ही मैंने आगे बनना स्टार्ट किया, मैंने उस बैंडिको को रुकते देखा, यह आखरी चीज जो मैंने अपने रियर ब्यू मीरर में देखी थी, वो एक बुरा आदमी था, जिसके सीने में दो गोलियों के निसान थे, जो की मेरी ही गोलिय जाकर उस डोक्टर को फोन किया, जिसने मुझे वहाँ भेजा था, तो उसकी जगा किशी और ने फोन उठाया, और उन्होंने कहा कि हम इस बारे मैं नहीं जानते, हमने आपको फोन नहीं किया, अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, कि मेरे साथ ये क्या हो रहा था, मैं कभी उस घर में बापिस नहीं गया, सायद उसने मुझे इसलिए जाने दिया, वो चाहता था, कि मैं उसके लिए और लोगों को लाऊं, ताकि वो उनको खा सके, उसके बाद मैंने वो नोकरी भी छोड़ दी, अब मैं अपने घर में ही रहता हूं, और केवल यह पता तो ये थी मेरी सबसे भयानक कोल की कहानी, तो दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी, मुझे कुमेंट सेक्षन में जरूर बताएं